नमस्ते एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही आसान और स्वादिष्ट रेसिपी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आज की रेसिपी बहुत ही खास होने वाली है फ्रेंड्स। आज मैं veg pulao का रेसिपी बना करके आप लोगों के सामने लाई हूँ। ये बहुत ही बनाने में आसान और खाने में उतना ही टेस्टी है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे देखते हैं कि इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए आप लोग पाँच से छः मिनट के अंदर में इसे बना सकते हैं और झटपट से कुकर में आज मैंने ये पुलाव बना करके दिखाया है। कुकर में बनाना बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स, जिसे ना भी बनाने आता हो वो भी आराम से खिला खिला पुलाव बना के घर पे रेडी कर सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पुलाव कोई देख के कह सकता है कि हमने इसे कुकर में झटपट से बना करके रेडी किया है। बिल्कुल भी समय नहीं लगता है और बहुत ही खिला खिला से ये पुलाव बन करके रेडी होता है। खाने में उतना ही टेस्टी बनता है। आप लोग देख करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना टेस्टी और हेल्दी बन के रेडी हुआ था। तो मैंने यहाँ पे कुछ सामग्री लिया है, जैसे कि एक गिलास बासमती राइस, जिसे हम लोग पुलाव बनाते हैं वो वाला चावल, पतला वाला, लंबा लंबा वाला चावल मैंने लिया है और काजू बादाम को मैंने दो दो भाग में कट कर लिया है। सौ ग्राम के करीब मैंने होममेड पनीर लिया है और मैंने दो बड़ा साइज़ का प्याज, हरा मिर्च दो ठो और अदरक लहसुन कूट करके लिया है। और यहाँ मैंने सब्जियाँ लिए जैसे बीन्स, गाजर, मटर और गोभी। और मैंने एक मीडियम साइज़ के आलू को काट करके पानी में भिगो करके रखा हुआ था, क्योंकि आलू काला पड़ जाता है इसलिए मैं पानी में भिगो करके रखी थी। इसे मैंने एक कटोरी में छान लिया है। तो देखिए हमें इन सारी चीज़ों का पुलाव में सामग्री हमें चाहिए तो हम इन सारी चीज़ों को साइड में कर लेते हैं। और उसके बाद से हम एक बड़ा सा बाउल लेंगे और एक गिलास चावल हमने लिया है। तो एक गिलास चावल के लिए डेढ़ गिलास पानी परफेक्ट होता है। तो हमें अभी पानी का यूज़ नहीं करना है, मैं बस एक गिलास पानी डाल के इसे अच्छे से वाश कर ली हूँ। दो से तीन बार इसे अच्छे से वाश कर लेना। तो वाश करने के बाद से देखिए इसमें मैं बिल्कुल भी पानी छोड़ी नहीं हूँ, बस धो के हमें झटपट से छोड़ देना है जब तक कि हमारी सब्जियाँ और प्याज भून ना जाए। बस उतना ही हमें तीन से चार मिनट इसे सोख करके हमें रखना है, ज़्यादा देर हमें इसे नहीं सोख करके रखना है। तो मैंने यहाँ देसी घी लिया है, दो से तीन चम्मच के करीब मैंने देसी घी लिया था फ्रेंड्स। आप इसके जगह पे कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन देसी घी में ज़्यादा स्वादिष्ट पुलाव बनता है। उसके बाद से हम इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिया था काट करके, काजू बादाम, आपके पास जो भी अवेलेबल होगा आप ले सकते हैं, नहीं मन होगा स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ड्राई फ्रूट डालिएगा पुलाव में, ड्राई फ्रूट्स अच्छा लगता है। तो हमें इसे हल्का सुनहरा होने तक अच्छे से चलाते हुए भून लिया है फ्रेंड्स। हमें इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, बस थोड़ा सा ही भूनना है। और साइड में मैं इसे निकाल के एक प्लेट में रख लूँगी। फ्रेंड्स आप लोग से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ड्राई फ्रूट्स प्लेट में निकालने के बाद से हम पनीर को भी हल्का सुनहरा इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे फ्रेंड्स। मेरा बेटा <laughs> पास में खड़ा हुआ था, उसको अच्छा लगता है पनीर के सब्ज़ी बनाना या खाना, तो इसलिए छोलने लेके खड़ा हुआ था, बोल रहा था मम्मी मैं फ्राई करूँगा। तो देखिए मैंने पनीर को भी अच्छे से फ्राई कर लिया। कुकर था फ्रेंड्स तो थोड़ा दिक्कत हो रहा था, होममेड पनीर था, बहुत सॉफ्ट था, लेकिन फिर भी हम उलट पुलट करके इसे फ्राई कर लिए। उसके बाद से मैंने एक तेज़पत्ता लिया है, एक बड़ी वाली इलायची यानी कि काली वाली इलायची और एक हरी इलायची और दो से तीन छोटा छोटा टुकड़ा दालचीनी का और दो से तीन काला मिर्च, अदरक और लहसुन का कूटा हुआ पेस्ट डाल देंगे हम और अच्छे से इसे सुनहरा होने तक भून लेंगे। आप लोग से एक बार और रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ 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 वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अच्छा ना लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कर ज़रूर दीजिएगा, इससे हमें पता चलता है कि आप लोग को वीडियो कैसा लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने उसके बाद से सुनहरा जब हो जाए अदरक लहसुन तो हम इसमें प्याज दो मीडियम साइज़ का काट के रखा तो इसे भी हम इसे सुनहरा होने तक भून लेंगे। सुनहरा हो जाने के बाद हम इसमें कुछ हरी सब्जियाँ जो हमने काट करके रखा हुआ था, जैसे कि गाजर और बीन्स, उसके बाद से हम यहाँ पे गोभी डाल देंगे, हरा मटर डाल देंगे और आलू एक मीडियम साइज़ का जो काट करके रखा था। इन सारी सब्जियों को हमें अच्छे से तीन से चार मिनट तक हमें इसे चलाते हुए ढक के ही हमें इसे भून लेना है। आप चाहें तो ढक के भून सकते हैं या ऐसे खुला भी। उसके बाद से थोड़ा सा हाफ़ चम्मच के करीब हम इसमें नमक ऐड कर ले रहे हैं ताकि हमारा सब्जियाँ अच्छे से पक सके। हम इस पर सिर्फ ऊपर से ही ढक्कन लगा रहे हैं फ्रेंड्स, इसका सीटी हम अभी नहीं लगा रहे हैं। तो देखिए जब तीन से चार मिनट बाद सब्जियाँ भून जाए तो हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और उसके बाद से काजू और बादाम भी डाल देंगे। काजू बादाम डालने के बाद से जो हमने सोख करके तीन से चार मिनट के लिए अपना चावल रखा था, वो चावल को इसमें ऐड करके अच्छे से चला लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही इजी मैं आप लोगों के लिए ट्रिक लेके आई हूँ। तो हमें इस स्टेज पे एक गिलास चावल के लिए इसमें हम डेढ़ गिलास पानी यूज कर रहे हैं, तो एक गिलास पानी हम यहाँ पे डाल दिए हैं और आधा गिलास और पानी इसमें हम ऐड करेंगे। इससे ज़्यादा हमें बिल्कुल भी पानी नहीं चाहिए फ्रेंड्स। और पानी डालने के बाद से हम अच्छे से पानी में जो चावल अच्छे से डुबो देंगे, ऐसे चलाते हुए उलटते पलटते, और दो विसल आने तक हम इसे कुक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो विसल आ चुके हैं। सीटी निकल जाने के बाद से हम इसे आप लोग दिखाते हैं कि कैसा पक करके रेडी हुआ है। तो देखिए सीटी हमारा निकल गया। हम साइड साइड से चम्मच या चाकू के सहारे से इसे दो से तीन जगह इसे होल कर देंगे ताकि जो इसका एक्स्ट्रा कुक होना वो रुक जाए और अच्छा से हमारा खिला खिला से पुलाव बन करके रेडी हो। तो ऐसा प्रोसेस आप लोग ज़रूर से कर दीजिएगा। दो तीन बार ऐसे यहाँ वहाँ से चम्मच से हल्का हल्का साइड कर दीजिएगा ताकि इसका एक्स्ट्रा कुकिंग निकल जाए। और देखिए हम साइड से कितना अच्छा सा भी गर्म ही था फ्रेंड्स, बिल्कुल भी ठंडा नहीं हुआ था। फिर भी मुझे बहुत बेसब्री से इंतज़ार था कि आप लोग को ये पुलाव का रेसिपी जल्दी से जल्दी दिखा के शेयर करूँ आप लोग के साथ। और आप लोग को वीडियो कैसा लगेगा, कहाँ से आप लोग देख रहे हैं, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा ताकि मुझे भी पता चल सके कि आप लोग को मेरी रेसिपी कैसा लगता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा गर्मा गर्म veg pulao बन कर के रेडी है और खाने में बहुत ही टेस्टी बना था फ्रेंड्स। यकीन मानिए, आप लोग जब ये रेसिपी खुद से बना करके खाएँगे तब आप लोग को पता चलेगा कि बहुत ही स्वादिष्ट बन करके रेडी हुआ था और बिल्कुल भी टूटा नहीं था चावल, खिला खिला सा बन करके रेडी हुआ था। जैसे हम लोग किसी पतीला या कढ़ाई में बनाते हैं ना, वैसा बन करके रेडी हुआ था। I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आप लोगों को गर्मा गर्म ये पुलाव का रेसिपी कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और कहाँ से देख रहे हैं ये भी ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए take care and bye bye.